अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to my YouTube channel. उम्मीद करता हूं आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे पास यहाँ पे मौजूद है Sativa daily whitening face wash. आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। ये Face wash क्या करेगा, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसके रिजल्ट्स क्या हैं, इसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं, इसके प्राइस क्या हैं, सब कुछ मैं आप लोगों को इसी वीडियो में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा क्या वाकई में ये whitening face wash हमारे फेस के लिए बेस्ट है या नहीं। तो दोस्तों अगर आप लोग नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। इस वक्त आपके सपोर्ट की मुझे सबसे ज्यादा जरूरत है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बताता चलूं कि जो स्किन केयर में सबसे पहले जो स्टेप होता है वो होता है Face wash. जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों ने यही अपने वे को यहीं से खराब कर दिया, यानी कि आप लोगों को यही नहीं पता कि आप लोगों की स्किन को किस Face wash की जरूरत है, यानी कि किस चीज की जरूरत है, तो यकीनन आप लोगों की पूरी स्किन केयर रूटीन भी गई और उसके साथ साथ आप लोगों को साइड इफेक्ट भी देखने को मिलेंगे। वो क्यों? क्योंकि आप लोगों को ये पता ही नहीं है कि आप लोगों ने कौन सा Face wash इस्तेमाल करना है। अगर आप लोगों की स्किन यहाँ पे सेंसिटिव है तो आप लोगों ने कौन सा इस्तेमाल करना है, या तो ड्राई है तो कौन सा इस्तेमाल करना है, नॉर्मल है या कॉम्बिनेशन है तो आप लोगों ने यहाँ पे कौन सी Face wash को इस्तेमाल करना है। मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में ये भी बताने वाला हूँ और इस whitening face wash का रिव्यू भी देने वाला हूँ। देखिए मेरे पास यहाँ पे मौजूद है Sativa daily whitening face wash. ये क्या करेगा, एक आप लोगों के फेस को व्हाइट करेगा, दूसरा आप लोगों के फेस को ब्राइट करेगा और एकदम से आप लोगों के फेस पर यहाँ पे ग्लो लेकर आएगा। यानी कि जैसे आप लोग ग्लास स्किन चाहते हैं ना, एकदम से, यानी कि फर्स्ट वॉश से ही आप लोगों के फेस पर यहाँ पे ग्लो नमूदार होगा। और उसके साथ साथ ये आप लोगों के फेस को बिल्कुल नीट और क्लीन कर देगा और एक्सेस ऑयल को बाहर निकाल देगा, आप लोगों के कॉम्प्लेक्शन को लाइट करेगा। जी हाँ दोस्तों, ये कहना है इस whitening face wash का, स्टीवा का। अब मैं आप लोगों को अपना ओपिनियन दूंगा कि ये whitening face wash कैसा है। देखिए जिन लोगों की स्किन ऑयली है ना, तो मैं आप लोगों को यही कहूंगा कि इस Face wash को बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। वो क्यों, वो मैं आप लोगों को अभी इसी वीडियो में डेमो भी दिखा देता हूं कि आखिर वजह क्या है मना करने की। आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। ये है इस whitening face wash की यहाँ पे कंसिस्टेंसी, यानी कि ये जो असल फॉर्म में है, आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। ये देख लें, ये बिल्कुल ऐसे है जैसे हमने कोई अपने फेस में यहाँ पे ऑयल वगैरह इस्तेमाल कर लिया हो। वो क्यों? क्योंकि ये हमारे फेस से जल्दी से रिमूव होने का नाम नहीं लेता। यानी कि अगर आप लोग अपने फेस को वॉश कर लेंगे ना, लेकिन उसके बावजूद भी आप लोगों को ये महसूस होगा कि आप लोगों ने कोई ना कोई यहाँ पे चिकनी चीज अपने फेस पर अप्लाई की है। जस्ट ये इस whitening face wash का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट है। उसके अलावा आपकी एक्ने को भी ट्रीट नहीं करता। और रही ग्लो की बात, तो डेफिनेटली आप लोगों के फेस पे ग्लो लेकर आता है। आप लोगों का फेस बिल्कुल नीट और क्लीन नजर आता है और व्हाइट भी नजर आता है। तो एकदम से आप लोगों के फेस को ये ऐसे कर देगा बिल्कुल ग्लास स्किन, यानी कि चमकदार, जो यहाँ पे वाजा करके लिख दिया गया है कि आप लोगों की स्किन को ब्राइट भी करेगा और ग्लो भी करेगा। देखिए ये है इस whitening face wash का कहना। मैंने पर्सनली भी आप लोगों को बता दिया है कि ये ना तो एक्ने पे वर्क करता है और ना ही तो आप यहाँ पे अगर आप लोगों की ऑयली स्किन है तो तब भी इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वो आप लोगों की अपनी मर्जी है। यहाँ पे ऑयल को कंट्रोल करता है, यानी कि अगर आप लोगों की यहाँ पे मॉइस्चराइजर स्किन है, यानी कि सॉरी मॉइस्चराइजर यहाँ पे ड्राई स्किन है, तब भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सेंसिटिव स्किन है तब भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कॉम्बिनेशन स्किन है तब भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इन्होंने यहाँ पे लिख दिया है फॉर ऑल टाइप स्किन। लेकिन मैं आप लोगों को अपना पर्सनल रिव्यू देता हूँ कि मुझे ये इतना whitening face wash यानी कि इतना खास नहीं लगा फॉर ऑयली स्किन। वो क्यों, वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया। वॉश करने के बाद भी हमें ऐसा लगता है हमारे फेस पर कोई ना कोई चीज यहाँ पे अभी भी लगी हुई है। और रही बात अब इसके प्राइस की, देखिए जो इसके प्राइस है वो है 280, यानी कि 280 का किसी भी कॉस्मेटिक की शॉप से इजीली मिल जाएगा। अभी ये इतना वायरल नहीं हुआ, लेकिन जो आजकल इसके चर्चे हैं ना वो बड़े जबरदस्त हैं। इसकी क्रीम भी है, वो भी मैं आप लोगों को उसका रिव्यू बहुत जल्दी देने वाला हूँ। इसकी whiteningcream का भी आजकल बहुत ही यहाँ पे चर्चे होने लगे हैं। आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान है, प्रमोशन से सब कुछ किया जाता है। यहाँ पर दो पैसे देते हो तो हर किस्म की यहाँ पे आप लोगों को एडवर्टाइज देखने को मिल जाएगी। अब बेशक उन चीजों के साइड इफेक्ट हो या ना हो, या बेनिफिट्स हो या ना हो। अब बात करता हूं कि इस whiteningcream को यानी कि सॉरी इस वाइटनिंग फेस को हमें बाय करना चाहिए या नहीं। डेफिनेटली आप लोगों को बाय करना चाहिए। वो क्यों? क्योंकि एकदम से ही हमारी स्किन को वाइट करता है और दूसरा एकदम से हमारे फेस पे ग्लो लेकर आता है। जस्ट आप लोगों को यही चीजें तो चाहिए। और तीसरा ये कि ये आप लोगों के पोर्स को क्लीन करता है, यानी कि अगर आप लोग कोई क्लींजिंग इस्तेमाल करना चाहते हैं, यहाँ पे आप लोगों को कोई मिल नहीं रही, तो मैं आप लोगों को यह रिकमेंडेशन करूंगा कि Face wash प्लस क्लींजिंग आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके फेस को वॉश भी करेगा और इसके साथ साथ आप लोगों के फेस पे क्लींजिंग का काम भी करेगा। तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जरूर पसंद आई होगी। पसंद आई ना तो आप लोगों के सपोर्ट की मुझे इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत है। बराए करम वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।